हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल तो मैं हूँ मिनाक्षी और आप लोग देख रहे हूँ स्टाइल विद मिनाक्षी तो आज की वीडियो में जो आप लोग से शेयर करने वाली हो है नाइका शॉपिंग हॉल तो मैंने करिया नाइका से को शॉपिंग जादा नहीं थोड़ आपके बाद जाने के लिए और चलिए तो आज की वीडियो में शुरू करते हूं तो गाइस प्रीज में चैनल को सब्सक्राइब करें बहुत अच्छी वीडियो आगे भी मेरी चैनल में देखने के लिए तो सबसे पहले तो नाइका से शॉपिंग मैंने फास्ट टाइम कर बाद में जो इस तरह की प्लास्टिक पाकेज होती है तो इस तरह से बहुत अच्छी तरह दो तिन वार करके आया कि आपकी प्रोडक्ट मतलब कर आते वक्त राक में जादा ऐसे है मतलब गिरे परे फिर बी आपकी प्रोड़ाप्ट पई रहेगा कुछ भी नहीं होगा तो जब मैंने फ्रोड़क को लिया तो देखा कि इस तरह से पैपर में 3-4 वर रैप करके हुआ है तो चले मैं दिखातु क्या तो गाइस मैं आप लोग आप दिखाती हूँ मैंने क्या क्या शॉपिंग करी है तो सबसे पहले जो के मैं शौपइंग करी है बायोटिक का एक पेस पैक So Susie बहुत दिनों से पेस पैक चाहिए था और बायोटिक का मैंने फेस पैक बायोटिक के सारी प्रोड़क का मैंने बहुत अच्छी रेवूस देखा था इसलिए मैंने सुचाए कि अब खरी दिलू क्योंकि फेस्पेक चाहिए था तो मैंने जो फेस्पेक मंगाया है वो है बायो टिक का बायो फूट फेस्पेक जो के वाइटनिंग और डी पिग्मेंटेशन और टैन रिमूबल फेस्पेक तो मुझे बहुत ज़्यदा मतलब जरुरत था इसलिए और यह अंदर से इस तरह का एक डिपी में आता है विस्पेक और उसके पाद जो है इस तरह की प्रोडेक्टर दिया हुए तो गाइस सबसे पहले तो मैं सारी प्रोड़क का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगे आपको कुछ भी इसर मतलब पर्चिस करना है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगे आप बास जाके पर्चिस कर सकते और इन में से किसी भी प्रोड़क का अगर आपको रीबू चाहिए तो मुझे जरूर कॉमेंट में बताना मैं रीबू जरूर शेयर करोंगी और सेकेंड मैंने जो प्रोड़क्ट ओडर किया है वो है ल एक आईशेड़ू पैलेट जो कि वेट इन वाइल का कालर आइकोन आईशेड़ू पैलेट है सबसे चोटा वाला जो है वही है क्योंकि मैं हूँ मेक अप में बिगिनर्स तो इसलिए मुझे मेक आप अभी सीखनी है तो इसलिए मुझे कुछ प्रोड़क्ट चाहिए था मे और की मतलब प्राइस में डिस्क्रिप्शन में दे दोंगी गाइस लिंक के साथ क्योंकि अभी मुझे मिल रहा इसका प्राइस बताने के दर है और इसके बाद मैंने ओडर किया एक ब्लाश भी है वेटन वाल्ड का ही कालर आइकोन का एक ब्लाश है तो इस तरह से दिखता ह इसको मैंने खरीद आया और इसके बाद मैंने खरीद एक ब्रेश जो कि मुझे ब्लेश ब्रेश है टीएस एंगल जो ब्रेश ब्लेश ब्रेश होती है ना वही है तो इसका भी मैं प्रेश डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी तो मैंने एक ही ब्रेश ओडर किया भी तो मैं गृटसके बाद जो मैंने ओडर किया है वह यह बैवनिंका फिट मी फाउंडेशन तो इसको मैंने यूज क्या है इसका तो मतलब सुपर डूपर पाउंडेशन है तो कितने आचे तरह फ्लोलेस फिनिशिंग देता है इसका अगर आपको रिबू देखना है मुझे ज़रूर बताना मैं पक्का शेयर करूंगी और छोटू सा है तो परावाला एक डिपी में आता है न काच का मैंने वह वाला ओर्डर नहीं करा तो मैंने इसक इसका मतलब बहुत अच्छा रिबू देखा जब यह लॉंच वाता तब इसे मुझे चाहिए था लेकिन मैं ले नहीं पाया तो मैंने नाइका से ओर्डर कर ली क्योंकि वहां बहुत रेंज थी अच्छी तो इसलिए मैंने एक साथ ओर्डर कर लिया तो इसका भी अगर पूंग मैं एंग मुझे मिला है गिफ्ट में नाइका की तर्फ से मुझे पता नहीं था मैंने घणा को बता सेब prospective को घ्रीज़ा फेल करते हैं तो बाद में मुझे गिफ्ट में मिला है आईबरू पेंसिल दो मैं बहुत ज़द खुश रोगे जब मतलब बताया कि मुझे गिफ्ट में मिला तो मुझे बहुत ज़द अच्छा लगा तो गाईज यही था मेरा आज का वीडियो मेरा छोटा से एक शौपिंग हॉल नाइका तो अभी के लिए बाई गाईज मिलते अगले वीडियो में बाई गाईज